अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. मेरे इस चैनल पे जो ज़्यादा सब्सक्राइबर है वो मोबाइल यूज़र है और उनको अपना sharing setup बनाते हुए बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन आज की वीडियो में मैं उनको आज एक ऐसा मेथड बताने वाला हूं जिससे उनकी आईडीज़ ना तो डिसेबल होंगी और वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फेसबुक आईडी अपने मोबाइल में क्लोन करके ईजिली sharing setup बना सकेंगे। तो ये वीडियो मोबाइल यूज़र के लिए, अगर आप भी मोबाइल पर अपना sharing setup बनाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपने स्टार्ट से लेके एंड तक देखनी है, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो सिंपल वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सारी ऐसी वीडियोस आपके पास पहले मिल सके। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और जाके मोबाइल पे सिक्योर sharing setup बनाते हैं। तो चले मोबाइल की स्क्रीन पे। हम आ गए हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। इधर आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन देख रहे हैं। यहाँ पे आज आपको मैं sharing setup बनाना सिखाऊंगा, वो भी सिक्योर ऐसा sharing setup जिसमें आपकी आईडीज़ डिसेबल नहीं होंगी। वैसे तो लोग इस तरह अपनी आईडीज़ को लॉगिन करते हैं अपने एंड्रॉयड में, जैसे कि मैंने किया हुआ है, बहुत सारी आईडीज़ आप ऐसे लॉगिन कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको सिक्योर नहीं मिलती, आपकी आईडीज़ जल्दी डिसेबल हो जाती हैं। अब आपने क्या करना है, आपने गूगल क्रोम पर आ जाना है। यहाँ पर आपने लिखना है एपी की क्लोनर ऐप बोट्स। जब ये आप ये लिखेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की वेबसाइट आ जाएगी। बहुत सारी वेबसाइट वैसे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, लेकिन सबसे पहली जो वेबसाइट है आपने उसको ही ओपन करना है, क्योंकि मेरे पास वही वर्किंग में है। तो इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा। तो ये देख सकते हैं हमारे सामने ये डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। हम जैसे ही इस पे आएंगे, आप इसका लोगो वगैरह चेक कर लें। प्ले स्टोर में आपको ये बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, अगर मिलेगी तो इससे मिलती जुलती मिलेगी, लेकिन जो काम ये कर रही है वो प्ले स्टोर वाली नहीं करेगी। इसलिए मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि आप क्रोम ब्राउज़र से डाउनलोड करें और इसको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लें। तो सिंपल जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक थर्टी टू और एक सिक्सटी फोर। तो आपने थर्टी टू बिट वाली डाउनलोड करनी है और उसको डाउनलोड करने का ये फ़ायदा है कि उसकी एक तो स्पेस छोटी है और उसकी वर्किंग बहुत स्मूथ है, लेकिन जो चौंसठ वाली है वो स्मूथ वर्क नहीं करती। तो जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ सेकंड की ऐड चलेगी। आपने ये पाँच छः सेकंड स्किप नहीं करने, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो आपके पास ये डाउनलोड नहीं होगी। तो जैसे ही ये खुद ब खुद ख़त्म होंगे तो डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा, आपने डाउनलोड क्लिक करना है और ऐसे ही हमारी ये एप्लीकेशन डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है। अब आप देख सकते हैं कि हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है। एक बात और आपको बताता चलूँ, ये एक प्रो टिप है, अगर आप कोई भी एप्लीकेशन गूगल क्रोम से डाउनलोड करते हैं तो आपने अपने क्रोम ब्राउज़र को मिनिमाइज़ नहीं करना, या जब वो डाउनलोड हो जाएगी तो उसके फोल्डर से उसको ओपन नहीं करना, आपने डायरेक्ट ब्राउज़र से ओपन करना है। अब इसका फ़ायदा क्या होगा आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और इस ऐप को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो जैसे ही मैं इसे इंस्टॉल करता हूँ तो मेरे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये एक से दो मिनट लेगी और ये वाला ब्राउज़र हमारे सामने ओपन होके आ जाएगा। हमने ये स्क्रॉल राइट करना है, जैसे ही राइट करते जाएंगे तो ये देखें आपके मोबाइल में जितनी भी एप्लीकेशन है इसके अंदर आ जाएंगी। यहाँ से आप किसी भी ऐप को क्लोन कर सकेंगे और एक से ज़्यादा दफ़ा इसको अपने मोबाइल के अंदर यूज़ कर सकेंगे। तो हमने अपनी फेसबुक को क्लोन करना है तो हम फेसबुक सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये पेड है, लेकिन आज मैं आपको इसका फ्री मतलब यूज़ करना भी बता रहा हूँ। तो सिंपल यहाँ पे सबसे पहले हमने इसका नाम देना है या क्लोनिंग नंबर देना है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी सिंगल क्लोन और बैच क्लोन। सिंगल क्लोन अगर आपने वन बाय वन क्लोन करनी है और अगर आपने एक ही टाइम में बहुत ज़्यादा क्लोन करनी है तो आपने यहाँ पे बैच क्लोन को सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद एक से लेके कोई भी हिस्सा जहाँ तक आपने अपनी क्लोनिंग करनी है वो यहाँ पे टाइप कर लेना है। आप एक टाइम में हंड्रेड तक बना सकते हो। उसके बाद मैंने ट्राई नहीं किया, हंड्रेड तक मैंने ट्राई किया हुआ है। तो सिंपल आपको दिखाने के लिए एक से पाँच सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपने इसके कलर को सिलेक्ट कर लेना है कि हर मतलब ब्राउज़र का कलर डिफरेंट हो, जो भी फेसबुक क्लोन हो उसका कलर डिफरेंट हो, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, चेंज आइकॉन कलर, मतलब कलर भी आपका डिफरेंट होना चाहिए। तो ठीक है, हमने इसको ओके कर दिया। ओके करने के बाद अब यहाँ पे थोड़ा सा कलर अप एंड डाउन अपनी मर्जी से कर सकते हैं, अदरवाइज फेसबुक अपनी मर्जी से भी ले आता है। अब इस वीडियो का मेन पार्ट आता है जो कि मैंने बताया हुआ है कि हमने सिक्योर कैसे करना है, अपनी आईडीज़ को कैसे डिसेबल होने से बचाना है। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा सेटिंग्स मिल जाएंगी। हमने क्या करना है, हमने यहाँ से कुछ सेटिंग्स करनी है, कुछ नहीं दो सेटिंग्स करनी है। प्राइवेसी सेटिंग पे क्लिक करेंगे और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें मिल रही हैं, चेंज एंड्रॉयड आईडी और दूसरी मिल रही है चेंज आईएमआई नंबर। तो इससे क्या होगा, इससे जब भी हम कोई चीज़ क्लोन करेंगे किसी भी एप्लीकेशन को, तो जो भी हमारे मोबाइल की आईएमआई होगी वो हर दफ़ा ही डिफरेंट होगी, हर क्लोन के साथ, हर आया मतलब उस चीज़ के साथ जो हमने क्लोन किया है। बिल फर्ज हमने पांच क्लोन किए हैं ना, तो पांचों की पांचों जो एंड्रॉयड आईडी है वो डिफरेंट होगी, फेसबुक वो पिक नहीं कर सकेगी। यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन आप देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे हमने रैंडम सेलेक्ट करना है, ठीक है। कस्टम आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, रैंडम आप एप्लीकेशन की मर्जी से जाएंगे। तो मैं आपको हमेशा रही रेफर करूँगा कि आप रैंडम पे जाएँ। तो ये इसको ऑन कर देना है, आप दूसरी पे आ जाना है, इस पे भी आपने रैंडम सेलेक्ट कर लेना है। और रैंडम सेलेक्ट करने के बाद अब हमारी आईएमआई भी मैच नहीं होगी, तो इसको ओके कर देना है। ये दो सेटिंग्स आपने ऑन करनी है और किसी चीज़ को नहीं छेड़ना, क्योंकि ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। कोई भी आपको नहीं बताएगा, सिर्फ आपका भाई आपको आज ये बता रहा है, ठीक है। अगर इससे पहले अगर किसी ने बताया तो उसका नाम कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। अगर नहीं बताया तो काइंडली एक कमेंट्स लीव कर देना। अब ये हमारा काम ओके हो गया, हमने गुड के निशान पर क्लिक किया है, हमारे पाँच क्लोन्स रेडी हैं, हमने ओके कर दिया। ओके करने के बाद अब ये पांचों की पांचों जो फेसबुक की क्लोनिंग है ना, वो यहाँ पे इंस्टॉल और डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है। ये कुछ मिनट लेंगे, आपके नेट और आपके मोबाइल के ऊपर डिपेंड है कि उनकी कितनी स्पीड्स है और आपका नेट आपको कितनी स्पीड प्रोवाइड कर रहा है। तो ये आपके सामने मैं इसको स्किप नहीं करूँगा, ताकि बहुत सारे भाई कहते थे कि ये पेड है, एक से ज़्यादा क्लोन नहीं होती। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी तीसरी क्लोनिंग हो रही है, ठीक है, सॉरी दूसरी नहीं तीसरी हो रही है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारी तीसरी क्लोनिंग स्टार्ट हो चुकी है।
और जैसे जैसे क्लोन होती जाएगी वैसे वैसे ये देखें ये चौथी स्टार्ट होने लगी है। अब आगे चल के इन चारों और पांचों क्लोन्स को मैं इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा कि ये मेरे मोबाइल में इंस्टॉल वन बाय वन हो चुकी हैं। मैं अपनी आईडीज़ लॉगिन कर सकता हूँ इनमें और उसके बाद इनमें शेयरिंग भी दे सकता हूँ। तो ये हमारी जैसे ही क्लोनिंग ख़त्म होती है मैं आपको दिखाता हूँ। तो I think ये नंबर फोर पे चल रही है क्लोनिंग और जैसे ही क्लोन होती है तो आप चेक करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ तक आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक भी कर दें, ठीक है। तो ये देखें ये तकरीबन हमारी लास्ट क्लोनिंग रह गई है, वो भी स्टार्ट हो चुकी है, उसका भी तकरीबन कोई पंद्रह बीस परसेंट हो चुका है। अगर पहली क्लोनिंग ज़्यादा टाइम लेती है, उसके बाद जो दूसरी क्लोन्स होती हैं वो जल्दी हो जाती हैं। तो ये तकरीबन ये डन होने वाली है, उसके बाद इसको इंस्टॉल करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारी हो गई है जी डाउनलोड। आप इनको वन बाय वन इंस्टॉल कर लेंगे, यहाँ से ऑन करेंगे ये ऑटो पे खुद ब खुद ही डाउनलोड और इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगी। एक हो गई है, ये दूसरी हम इसको क्या करेंगे, ये दूसरी भी इंस्टॉल हो रही है और उसके बाद तीसरी को करेंगे, तीसरी भी इंस्टॉल हो रही है। ऐसे करके आपने ये थोड़ा सा मेहनत करनी है और अपनी मर्ज़ी से इतने क्लोन्स क्रिएट कर लेने हैं। तो ये देख लें ये हमारे पास लास्ट वाली रह गई है, इसको भी हम क्लोन कर लेते हैं। तो जैसे ही हम इसको क्लोन करेंगे ये हमारी क्लोनिंग कंप्लीट हो चुकी है। हमारा यहाँ पे जितनी भी फेसबुक आईडीज़ होंगी वो क्लोन हो चुकी हैं। तो क्लोनिंग ऐप में आएंगे तो ये देख सकते हैं आप पाँच छः ब्राउज़र हमारे पास लॉगिन होके आ चुके हैं और ये रेडी हैं, हम इनमें अपनी आईडीज़ पुट करके ईजिली शेयरिंग दे सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूँ, यहाँ पे इसका पेड वर्जन भी है, लेकिन हमने नहीं लेना, हमको फ्री में ये हंड्रेड क्लोन दे रही है। तो हम इस एप्लीकेशन को ही दोबारा क्लोन कर लेंगे अपने मोबाइल में, जिसमें हमने 200, 300, 500 तक जा सकते हैं। थोड़ी सी सेटिंग भी आपको इसको दिखा दूँ, ये सेटिंग वगैरह आप खुद चेक कर लें, लेकिन मेरे पास ये वर्किंग कर रही है, ईजिली वर्क कर रही है। आप भी ये यूज़ करें और उसके बाद मुझे बताएँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपको अच्छी लगी है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई कमेंट्स है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपके हर कमेंट्स का रिप्लाई करूं। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इस वीडियो को एक लाइक कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको फेसबुक से रिलेटेड बहुत ज़्यादा वीडियो मिलने वाली है। तो मिलते हैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।